वेल्कम बैक तो मैं चानल कैसे हैं आप सब लोग आज की वीडियो में पढ़ेंगे जो आप लोग का बिहार में जो आप लोग को पुछ लेते हैं तो वहां पर भी बहुत कंफ्यूजन होती है काफी इंपॉर्टेट पॉइंट भी है एक कोशन ज़रूर बनता है और टिफिक होगा आए वीडियो को शू करते हैं यह करने से पहले सब्सक्राइब कर दिए और बाकर कोस्तों क्या करते हैं तुछ समंझने के लिए हैं पल्ट आप क्लेर होगा क्या है जो भी आपकी उधार विक्री की जाती है जो भी हम कर रहे होते हैं तो एक तो cash sale होती है दूसे carrid sale है तो जब भी हमारी خ reminding sales रहती है जो भी रहे होते हैं विए आज को ером चाहले फिरम को स॥ैंब अदी यो बर्लब एक है पर काम सबक्व된 करेथे धस ध कर रहा क्दा कोर दुट आ जाता है जाता है तो लिए न offset मिलेग की तो वह अपका बैट बन जाता है अगर मिलने की संफावना होती है की मल भी सकता है नहीं थी यानि कि अंशर्टेण है अनिष्जद है आपको कन्फन नहीं है कि क्या होगा तो आपका क्या हो जाता है doubtful debt क्यालाता है जैसे कि यहां पर मैंने approved definition के तौर पर दे भी दिया है तो note करना चाहिए note भी कर लीजे कि bad debt refers to the sum due from the debtors which remains unrealized and so they are written off in the company's book of account तो कि अपमें यह रहता है कि मिलने की बिल्कुल भी एक hope नहीं होती है इसलिए उतको जो हम accounts मनाते हैं अपने company के उसे हम return off कर देते हैं अप्लिखित कर देते हैं वो हो जाता है आपका bad debt अब इसलिए में दूसा point जो बनता है आपका कि जो dogful debt होता है जो थंदिक दिरेड होता है उसने कहा रहेगा कि as against dogful debt refer to the debt with which there is an uncertainty as to the degree or to which amount will be required from the debtor पर हमें ये नहीं पता होता है कि recover होगा भी हमारा amount हमको receive होगा नहीं होगा या कितना amount हमें receive होगा तो वो हो जाता है हमारा dogful debt यानि की संदिक दिरेड अब इसमें क्या रहेगा कि जो आगी क्या रहा है कि प्रावधान करनी की बात आती है जो वहाँ को मैंने आप लोको समझाया था कि जो अबधारणाएं थी जो लिखा कर सिदान होते है अको इस या पने ही काप्धारणा होते है उसय के आपकी कवड़िजम के अफदारणा जिसमें रहता है रोड़ीवादी इसमें यह कहा जाता है कि आपके जो प étape हो रहता है भ तो आप तो पूचर में कोई लॉस होता है तो आप असाने से रिक्वार कर जाएंगे उससे इसलिए तो आप यह कहा जाता है कि लाव की आशा ना करिए लेकिन हानियों के लिए प्रावधान करिए तो यह भी क्या है एक तरह का लॉस ही तो होगा अगर हमको कोई अमॉट मिसी या फिर बावफोई डेप आई चलते हैं इसमें हम कोईशन की तरफ और उसी में हम देखेंगे कि किस तहां से इसका पोईजन किया जाता है या जो अमॉट हमने पोईजन किया होगा उसे हम कहां पर शू करेंगे या अगर बैट डेप्ट है रिकवर नहीं हुआ है तो उसे हम कहां पर दिखाएंगे या फिर अगर रिकवर हो जाता है तो उस अमॉट को हम कहां पर दिखाएंगे वो कि कोशन जो आपके बनेंगे इसी सेलेटर ही बनेंगे और एक इसमें निमेरिकल भी माना इंकूर्ड किया है जिससे कि अगर निमेरिकल सेलेटर कोशन साहते हैं त तो ऐसी राशी को डैश माना जाता है If a person fails to pay his debt, such an amount is considered as debt Bad debt, bad debt recovered, provision for bad debt, non-optable बहुत सिंपल साइजी सा कोशन है अपकी समझ में आई गया होगा कि कोई व्यक्ती है, कोई परसन है अपने debt को नहीं repay कर पा रहा है, नहीं चुका पा रहा है Second question है, the provision for bad debt is made by crediting dash अशोद रुडों के लिए प्राधान dash credit करके किया जाता है अब यहाँ पर ध्याँ दीजएगा कि जब हम प्राधान कर रहे होते हैं प्राधान कर रहे होते हैं, तो वहाँ पर एक entry की जाती है तो इंट्री में ही आपको ध्याँ रखना है कि क्या चिस credit की जाती है और कौन का account हम debit करते हैं तो यहाँ पर जो entry इससे related की जाएगी तो यहाँ पर profit and loss account को हम debit करेंगे और हमारा credit में क्या जाएगा, तो provision for bad and lawful debt account यहाँ कि जो entry आपकी बनेगी, profit and loss account debit to provision for bad and lawful debt account credit यह आपकी entry हो जाएगी तो question में कहा रहा है, credit कहां किया जाएगा, credit किया जाएगा provision for bad debt account में तो पर एक answer होगा, option C अगर debit को question पूछता, तो debit कहां किया जाता, profit and loss account में किया जाता तो भ्यार में रखिएगा, इसमें mainly जो की जाती है, वो तीन तरह की entries होती है पहली entry, जैसे कि आप इस तीन पर देख रहे होंगे पहली entry रहती है, कि आपको जो bad debt account है, क्योंकि हमें return off करना है उसके लिए bad debt account debit होगा, और debtors account हमारा credit हो जाएगा उसके बाद क्या करते है, कि इसको हम provision कर रहे है, जो bad debt का था, क्योंकि हमें नहीं मिल ला है तो उसको हमें return off कर देना था, आपने भी पढ़ा था इसके बारे में अब हम इसके लिए जो हमें मिल सकता है, provision कर रहे है, तो provision करने के लिए प्रावधान जो हम करेंगे तो entry जो करते है profit and loss account debit होता है, तो provision for bad and off for debt account क्या होता है, credit कर दिया जाता है उसके बाद third entry जो होती है, debt account debit को bad debt account यहाँ पर क्या किया जाता है, being transfer of bad debt to provision for bad debt account हम जो bad debt है, उसको transfer किसमे कर देते हैं, जो हमने provision for bad debt के लिए account बनाया था, उसमें तो यह entries आपकी की जाती है, यहाँ पर question में कहा था, कि जो provision हम कर रहे होते हैं, तब कौन सी entry की जाती है कौन सा account credit होता है, वो हो जाएगा provision for bad debt account तो एक तांसर होगा option C next question है, अशोद रिर को दिखाया जाता है, bad debt is shown on, debit side of profit and loss account, credit side of profit and loss account, asset side of balance sheet, liability side of balance sheet बहुत important question है यह भी, यह जो आपका bad debt होता है, उसको हम कहाँ पर show करते हैं, कहाँ पर दिखाते हैं तो bad debt क्योंकि आपका क्या है, एक पहाँ का loss ही तो है, क्योंकि आपको जो amount मिलना था वो नहीं मिला, तो जब भी हम जो loss होते हैं, जो profits होते हैं, उसको कहाँ लेकर जाते हैं, profit and loss account में next question है, अश्वद रिर का कारण है, cause of bad debt, bankruptcy of customers, इसको आप insolvency of customers भी बह सकते हैं, amount not received from customers, both a and b, none of these question में कह रहा है, कि जो आप bad debt होता है, उसका क्या reason होता है, या cause होते हैं, तो bad debt यो किसी भी संस्था में, institution में, या फिर किसी company में कब बनता है, जब बनता है, जब या तो, जो customer है, वो इसको आपना चुका नहीं पाया है, पे नहीं कर पाया है, या फिर तब बनता है, जब जो ज़राशी देनी थी, उसने नहीं चुकाई है, तो उसके भी reason हो सकते हैं, वो सकता है, कि उसको उसको प्रश पॉफिट ना हुआ हो, loss हो गया हो, या उसने अपना business बंद कर दिया ह या फिर यह भी हो सकता है, कि जो उसके asset थी हो, loss हो गई हो, loss हो गई हो, जिस वज़े तो नहीं दे पाया हो, कुछ भी reason हो सकता है, या पर तो यह दोनों ही color हो जाएंगे, तो एक तांसर होगा option C, both A and B. चलिए इस question लेते हैं, अशोद रिर्खों चिट्थे में दिखाया जाता है, bad debt are shown in the balance sheet, by adding to the debtors, amount less, form debtors, miscellaneous, expenditure, none of it. अभी इससे पहले के question में हमें दिखा था, कि जो bad debt था, उसके फकार लेकर जाते थे, जो हमारा profit and last account उसके debit side में, अंड में हम जो account में balance sheet, तो कि आपको पता ही होगा last पर बनाई जाती है, तो balance sheet जब हम बना रहे होते हैं, तब हम अशोद रिर्खों को कहां पर दिखाते हैं, तो जो balance sheet हम बनाते हैं, उसमें जो आपके debtors होते हैं, उसमें से घटा करके दिखाया जाता है, उसमें से amount को less क दिया जाता है, जितना हमारा bad debt बन रहा होता है, तो एक तांसल क्या होगा, option B, next question है, अशोद रिर्णों की वसुली पर किस खाते को debit किया जाता है, which account is debted on recovery of bad debt, cash account, debtors account, liability account, none of these, question में जो कहा रहा है, अब यहां पर देखिए, अभी तक हमने समझा था कि bad debt हुआ है, उसमे अब यहां पर गहरा है कि recovery हुए, जाने कि जो bad debt को पहले हमें यह था कि हमें recover नहीं होगा, को amount नहीं मिलेगा, लेकिन अब हगर हमारी उसकी recovery हो चुकी है, और हमने अपने books ने उसको पहले अब लिखित कर दिया था, return off कर दिया था, अब उसकी recovery हुई है, तो जब अगर ऐ यहां पर आपसे जो पूछा है, transfer नहीं पूछा, यह पूछा recover हुआ है, जो सिफ recover होता है, तो यहां पर cash account या फिर घ्राण दिजिएगा band account भी लिखा हो सकता है, दो नहीं करेक्ट होंगे, तो यहां पर cash account क्या होता है, debit कर दिया जाता है, अगर credit को पूछता, तो credit क्या क रशी को इसमें हस्तांतित किया जाता है बात डिप्र कॉटर्शन आगया अका कि कहां पर हस्तांतित करते हैं प्रश्थ करते हैं इसे घ्रक्र रेंगी बैलन्स शेत में पॉबट गैज एटर यह दार्ट एकॉंड में debit side of profit and loss account by subtracting from the amount of debtors in the balance sheet, both A and B, none of it. अभ्यान दिजेगर यहाँ पर दिनदारों को कटवती की राशी की बात हो रही है, तो यहाँ पर दिनदारों को कटवती का मतलब क्या होता है, कि कभी-कभी जो हमारे debtors होते हैं, वो amount को नगी चुका पाते हैं उस वर्ष में तो अगले वर्ष में को कुछ पड़ोती दे जाती है, यह कुछ discount दिया जाता है, तो उस discount को हम पहाँ पर शोपरते हैं, तो उसे हम लाभानी खाते हैं, और profit and loss account के debit में भी दिखाते हैं, क्योंकि यह आपका expense से इतना का loss है, और साती है, जो हमारा debtors है, जो हम अपने balance sheet में दिखाएंगे, उसमें से भी हम less कर देते हैं, दोनों में से ही दिखाया जाएगा, तो जयान रिखेगा, तो एक answer यहाँ पर हो जाएगा हमारा option C, next question है, देंदारों पर कीगई कटाथी के लिए प्रावधान है, poison for discount on debtors cash, क्या है, कि हम कटाथी के लिए प्रावधान करना है, क्योंकि हम अगर कटाथी दे रहे हैं, तो उसके लिए पर कुछ पहले से करना होता है, तो प्रोवशन क्या है आपका, वो एक नहां का loss होता है, हाँ नहीं होती है, तो एक नासर होगा हमारा option है, इस question है, 31st March 2019 को for देंदार, यहाँ पर यह निवारिकल है आपका, देखनेते हैं इसको क्यासे solve करना है, अगर practical यह question आता है आपका, तेंदार रुपिस 25,000 है ताथा अप्राप पे रिड़ 1,000 है, तो यदि देंदारों पर छूट की दर 2% ताथा अप्राप पे रिड़ के लिए प्राभ्भान की दर 5% हो, तो देंदारों पर छूट की राशी होगी, तो यहां पर आपको निकाल नहीं है कि दिन्दावों कुछ की राशी क्या होगी क्या बताया है कि 25,000 के देदार थे 25,000 के डिटर्स थे और अप्राप्रे यह बैट डिट था 1000 का और जो हम डिस्पाउंट दे रहे थे डिटर्स को वह 2% का है और जो अप्राप्रेट के लिए यानि जो प्रोविजन हम कर रहे हैं बैट डिट के लिए वह कित्य का हो जाएगा वह होगा हमारा 5% का तो अब हमें टोटल यह निकालना है कि जो डिटर्स है उतको जो डिस्पाउंट के राशी दी जाएगी हो कितनी होगी यह हमें इसको फॉल करने के हम क्या करेंगे जो हम तक से पहले हमाँ डिटर्स का मौँट हो इसको लिख लेंगे आपको को एकॉन बनाने के आपको नेट नहीं है डायक्ट हमें के लिए तो यहां पर जो डिटर्स है कितने का दे रखते हैं 25,000 के एज़ट दिख लीजए उतने से हम जो हमारा बैड डेक्ट है कि अब हम यही परहा था जो बैड डेक्ट होते है उतको हम उतने सो लिख कर देते है अब हम इसको लेस कर देंगे 25,000 में से 10,000 कितना आएगा 24,000 आजाएगा उत के बाद हमसे क्या कह रहा है कि हमें discount निकाले है उतसे last में आएगा उतके बाद ज उस पर हम 5% निकालेंगे, कितना आएगा हमारा, 1200 का आएगा, 1200 का आएगा, अब इसको हम less कर देंगे, less करने पर कितना आएगा हमारा, 22,800 का मौंट आएगा, इस 22,800 पर हम क्या करेंगे, जो हमारी दे रखी है, discount के लिए, कितने पसंद पर 2% का, वो हम discount on debtors निकालेंगे, 2%, 22 हो जाएगा हमारा answer, यही हो जाएगा हमारी discount का amount होगा वो, बहुत easy है, पस ध्यान में रखना है, step by step आपको क्या करना है, सबसे पहले हमको जो debtors का amount इसमें बैजिक less करना है, उसके बाद हम प्रोजन का amount less करना है, उसके बाद हम से निकालेंगे, जो हमारा discount होगा उसको, अब एक चिस और ध्यान रखेगा, अगर आपसे question में यहाँ पर यह पूछता कि last week हम जो balance sheet में उसमें कितना amount दिखाएंगे, तो जो अभी आपने discount निकाला है, इसको भी हम less कर देते, जो हमारा discount निकल के आया है, उसको भी हम 22,800 का amount है, उसके लेस कर देते, उसके बाद ज क्लियर हो गया होगा, जो भी आपने पढ़ा जितना भी, जितने question क्लियर हो गया होगा, अगर जबार कल लिस्त आएगा, तो आपसे कैसे लगाएंगे, तो अगर वीडियो अच्छी लगी है, question समझ में आएंगे, तो वीडियो को like जुरूर करिएगा, आप लाइक नहीं कर